हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि बच्चों, आप लोग की पूरी तैयारी लगभग खत्म हो चुकी है, ये हम मान के चल रहे हैं, ओके। अब आपके क्या है, दो दिन बाद आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं। दो दिन क्या, अब एक ही दो दिन बचे हुए हैं। कक्षा ग्या-, बारहवीं का एक मार्च है और कक्षा दसवीं का दो मार्च है, ठीक है। तो अब तो टाइम बिल्कुल नहीं बचा है। अब क्या बचा भाई, पढ़ाई लिखाई जितनी हो गई थी हो गई, जो जो पढ़ना था हो गया, रिविजन करना था हो गया, जो जो टॉपिक्स पढ़ने थे हो गए। अब बात आती है कि एग्जाम हॉल में हम क्या करें, है ना। आ-, लगता है ना कि एग्जाम हॉल में कैसे किया जाए, एग्जाम हॉल में कैसे हम आंसर लिखे, या एग्जाम हॉल में प्रेशर होता है बहुत ज़्यादा, एग्जाम हॉल में जाने से पहले कैसे करें, तो ये सब चीज़ें हमको समझ आती है, है ना। लेकिन इतना ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो जाता है कि चीज़ों को समझना भूल जाते हैं, चीज़ों को देखना भूल जाते हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है वो चीज़ें भूल जाते हैं, कैसे एग्जाम में रिलैक्स हो सकते हैं वो चीज़ भूल जाते हैं। तो चलो आज इसी बात पे बात कर लेते हैं भाई कि एग्जाम हॉल में हम क्या करें और क्या ना करें कि भाई हमको चीज़ें बहुत अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो आज क्या भैया एग्जाम हॉल में क्या करें क्या ना करें, मैं कुछ आपको टिप्स बताऊँगी, ठीक। यही चाहे दसवीं हो बारहवीं हो, कभी भी एग्जाम दोगे, ये कुछ चीज़ें आप ध्यान रखना, आपके हर एग्जाम में आप बहुत रिलैक्स होके जाओगे, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहला है टाइम, है ना। टाइम बहुत ज़रूरी है हर चीज़ में। क्या है, समय बोले ना, समय सबसे ज़्यादा कीमती है, है ना, समय को नहीं गंवाना, ठीक। आज आप सोमवार को हैं, ठीक। इसके बाद क्या है, आपके एक तारीख से एग्जाम है, दो तारीख से, ठीक। पहला आपका हिंदी है, कोई दिक्कत नहीं है, जितना पढ़ना था अच्छे से पढ़ लिए। एग्जाम की एक रात पहले, ठीक, सब कुछ ख़त्म करके रख लो। किसी भी एग्जाम में हो, चाहे गणित हो, सामाजिक विज्ञान, एसएसटी, bhautiki, rasaayan, english, कुछ भी हो, आप एग्जाम के एक दिन पहले पूरी चीज़ें ख़त्म कर लो। एग्जाम डे के दिन सुबह के लिए कुछ भी नहीं बचाना है, ठीक। और क्या चीज़ भाई, जैसे आप लोग का परसों एक तारीख से एग्जाम है, ठीक, क्या करना है आपको, कल पाँच बजे तक अपनी पूरी पढ़ाई कंप्लीट कर लो। प्रवेश पत्र आप अच्छे से प्रिंट, प्रवेश पत्र आप लोग ले आए होगे, उसको लेमिनेशन करवा लो। जितने टाइप के पेन, दो दो, और हर पेन को दो दो से तीन तीन एक्स्ट्रा रखना, क्योंकि हो सकता है एक आध का निब टूट गया, गिर गया, या किसी को कलर कुछ भी हो सकता है, तो आपने दो से तीन पेंसिल अपने साथ ज़रूर रखना, पेंसिल रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Pencil, rubber, cutter, cut, scale वगैरह सब रखना, ठीक। उसके बाद अगले दिन जैसे ही एग्जाम है, समझ लो आप लोग का आठ से ग्यारह है, ठीक, सुबह उठते ही ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, रात को दस बजे सो जाना है, ठीक। दस बजे उठ गए, दस बजे सो गए, सुबह पाँच छः बजे उठो फ्रेश माइंड से। अगर कोई चीज़ें लगती है जैसे हिंदी का है तो आपको रचनाओं के मतलब वो रचना किसने की इसके नाम याद करना है, एक बार देखना है कि ऐसे में क्या क्या लिखना है। कुछ टॉपिक सुबह से पलटा लो, पढ़ने मत बैठो, बहुत ज़्यादा टेंशन होगा, ठीक। और उसके बाद अगर आठ बजे एग्जाम है <coughs> सात बजे ही एग्जाम का अपने सेंटर के लिए निकल जाओ।
वहाँ जाके भाई, और वहाँ जाके ज़्यादा किसी से बात नहीं करनी है, सबसे पहली बात। एग्ज़ाम के एक दिन पहले जितनी तैयारी थी करनी, और आपकी तैयारी आपकी है, किसी और के लिए नहीं है। किसने क्या तैयारी की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा बातचीत में नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ अपनी तैयारी को ध्यान में देना है। क्या कर रही, कितना कर लिया बहुत है, जितना समय निकलना था निकल गया, जितना पढ़ना था पढ़ लिए, अब है उस एग्ज़ाम को देने की बारी, ठीक। मैंने बोला था ना एग्ज़ाम वॉरियर्स, अब है लड़ने की पारी। जो तैयारी करनी थी कर लिए, जो रणनीति बनानी थी बना लिए, जितना पढ़ना था पढ़ लिए, अब सिर्फ और सिर्फ पारी क्या है, आपको पढ़ना है, ठीक। तो उसके अकॉर्डिंग करो। एग्जाम हॉल में जाते ही, सेंटर में जाते ही ज़्यादा किसी से बात नहीं करनी है, अपनी जगह सेंटर <coughs> रूम वगैरह पता कर लो कौन सा रूम क्या है, बस। जैसे ही एंटर किए पंद्रह मिनट पहले क्या आपको आंसर शीट मिल जाएगा, आंसर शीट में रोल नंबर वगैरह सब कुछ अच्छे से लिख लो, है ना। और <coughs> बात आती है कि आंसर शीट मिलने के बाद क्या करना है। आंसर शीट मिलने के बाद लिख लिए, अब आता है तीन घंटे। तो तीन घंटे में सबसे पहले आप क्या करेंगे, जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिला, पेंसिल रखे हो, निकालो पेंसिल, ठीक। उसके बाद क्या करोगे, पेपर मिला, पेपर को एक बार पूरा पढ़ो, हड़बड़ाना नहीं है। और जिस भी भगवान को मानते हो आप, ठीक है, चाहे जिस भी भगवान में जिस पे भी आस्था है, शांति से पेपर हॉल में बैठ के उनको एक बार प्रणाम कर लो। अपने मन, अपने मन में जब तक खाली हो, है ना, हो सकता है आपने, आ, रोल नंबर वगैरह भर ली, खाली बैठे हो, उस टाइम ओम चैटिंग करो, ठीक। <coughs> या जिस भी आपको आस्था है उनका नाम लो, बट दिमाग को शांत करो, ठीक। उसके बाद जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिला, हड़बड़ाना नहीं है। क्या करना है, पेंसिल उठाओ सिर्फ और पूरे क्वेश्चन पेपर को एक बार पढ़ो। हम क्या गलती करते, क्वेश्चन पेपर मिला नहीं कि लिखना शुरू नहीं करना है, एटलीस्ट दस मिनट, तीन घंटे सफिशिएंट होते हैं। हमको लगता है तीन घंटे कैसे चले गए, क्यों? क्योंकि हम उबड़ खाबड़ इधर उधर, जैसे क्या बोलते हैं, खराब रास्ते में जाते हैं तो टाइम ज़्यादा लगता है ना, वही अगर अच्छे रोड में जा रहे हैं तो तुरंत पहुंच जाते हैं ना, वही है। आप अपना रास्ता खुद बनाओ कि भैया मुझे इस एग्जाम में तीन घंटे में कैसे जाना है, ठीक। क्या करोगे, सबसे पहले क्या करो कि जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिला, पेंसिल उठाओ, पूरे आंसर को ऐसे, ठीक है, क्वेश्चन पेपर मिला, अच्छा एक बार में पूरा पढ़ना है, कुछ नहीं करना, सिर्फ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, पढ़ लिए, ठीक। सेकंड टाइम में पेंसिल उठाओ, ठीक, अच्छा मुझे ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पे डाउट है, ठीक किए, ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन, ये तो ठीक है, ये दोनों, चलो चार और सात क्वेश्चन डाउट है, बाकी बन रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एमसीक्यूज आए हैं उसके आंसर टिक कर लो, सही मिला हुआ है उसको लिख लो, ठीक है, ये सब करो। उसके बाद है ना, उसके बाद क्या करो, लिखना शुरू करो। लिखना शुरू कैसे भाई, उत्तर क्रमांक एक, उत्तर क्रमांक एक ऐसा लिखा, ठीक है। फिर खंड आ लिखो, फिर आपके एमसीक्यूज के आंसर लिखो, ठीक है। और आंसर आपको चलो जैसे चार क्वेश्चन दिए है उसका आंसर बी है तो आपको सिर्फ बी का पूरा नहीं, बी भी लिखना होगा। ये चीज़ों को हमेशा ध्यान दो, ए बी सी जो भी ऑप्शन है उसके ऑप्शन का नंबर भी आपको लिखना होगा, ठीक। सीक्वेंस वाइज चलो, दो मार्क्स का क्वेश्चन है, तीस शब्द है, है ना, ज़्यादा बड़े नहीं लिखने हैं, ज़्यादा बड़ा बड़ा सामने वाले को नहीं मतलब है। उसने पूछा है दो कारण, सिर्फ दो कारण लिख लो, खत्म, कुछ नहीं। दो डिफरेंस बताओ, दो डिफरेंस लिख दो। चार तथ्य बताओ, चार तथ्य लिख दो। लंबा चौड़ा आंसर लिखने की कोशिश मत करो, टाइम कहाँ जाता है जब आप लंबा चौड़ा आंसर लिखते हो। और दूसरी बात, ऐसा नहीं है कि पहले पहला बना दिए फिर चौथा पे गए फिर दूसरे पे आए फिर दस, वही बोला ना, ऐसे ऐसे नहीं जाना, आपको एक सीधे रास्ते में जाना। सीधे रास्ते में जो क्वेश्चन पहले आ रहे हैं पूरे लाइन से सॉल्व करो, उसके बाद जो बच गए हैं फिर उसको सॉल्व करो। इस तरीके से करोगे टाइम बहुत अच्छा बचेगा। और ये मत करना कि उल्टा कर लेता हूँ, हो सकता है आपने पहले उल्टे से चालू किया और बड़ा क्वेश्चन में ही गड़बड़ कर दिए, ठीक है। तो चेकर कैसे करेगा, अरे बड़ा क्वेश्चन है उसको नहीं, और उनको क्या है एक मार्क्स ऐसा रहता है ना, वन टू थ्री फोर फाइव, हर क्वेश्चन में कितने नंबर मिले ये भरना होता है। तो अगर आपने पहले दो लिखा फिर चार लिखा फिर, तो उसको भी भर देखने में क्या होगा, बार बार पलटने में दिक्कत होगी। इसलिए अगर आप पूरे क्वेश्चंस को लाइन से सॉल्व करोगे तो उसको भरने में भी ईजी होगा, ठीक है। तो आपके नंबर वहाँ पे नहीं होगा। हो सकता है एक आध क्वेश्चन के नंबर आपने उल्टा सीधा लिखना शुरू किया तो क्या होगा, एक आध क्वेश्चन के नंबर वो भरना भूल जाए, तो यहाँ पे आपका नंबर कट गया। इसलिए बहुत अच्छा होगा कि आप पूरे क्वेश्चन को लाइन से बनाओ, जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उसको छोड़ो, उसको लास्ट में सॉल्व करो। डायग्राम्स बनाओ, बार ग्राफ बनाओ, ठीक है, प्रेजेंटेशन अच्छी करो, काटा फिटी नहीं करना। ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं, नहीं हुआ एक लाइन में काट दो, सफिशिएंट है, ठीक है। चीज़ें जो लगती है कि हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी तथ्य को आप दर्शाना चाहते हो, उसके नीचे अंडरलाइन कर दो, ठीक। ब्लैक ब्लू पेन का यूज़ करना है करो, हेडिंग डालने के लिए ब्लैक पेन का यूज़ करो, आंसर लिखने के लिए ब्लू पेन का यूज़ करो। दो क्वेश्चन के बीच जैसे ही एक आंसर खत्म हुआ उसके पीछे अंडरलाइन करो, फिर दूसरे आंसर पे जाओ, तभी आपका पेपर बहुत अच्छा दिखेगा। कोई Topper का पेपर नहीं होता है, कोई ऐसा नहीं होता। आपने जो अच्छा आंसर लिखा, आपने जो आंसर बनाया वही एक अच्छा आंसर होता है। तो अपने आंसर पर बिलीव करो, आपने जो पढ़ा है उसको बिलीव करो, कौन कितना पढ़ा क्या पढ़ा इस पर कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इस स्ट्रेस मैनेजमेंट को करो, ठीक है। पेपर के सुबह उठते ही ब्राह्मी प्राणायाम कर लो। कैसे करना रहता है भाई ब्राह्मी प्राणायाम? आप ऐसे रखो, ठीक है, ऐसे करो, फिर ओम की चैटिंग करो, ये करो, ताकि मन में जब बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है सुबह उठते ही या कभी भी एग्जाम के टाइम, तो ये करना शुरू कर दो, ओम चैटिंग करो। इससे क्या होता है, जब हम बहुत ज़्यादा घबराए हुए होते हैं ना, तो ये। और बच्चों आप छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, छत्तीसगढ़ बोर्ड की तैयारी कर रहे हो, बहुत लोग बोलते हैं इसमें लेवल क्या है, बहुत लेवल है, मेरे बच्चे ऐसे ही नहीं पढ़ रहे, चाहे आप गांव में हो, शहर में हो, जिस कस्बे में हो, आपने पढ़ाई कर रहे हो तभी आप यहाँ बैठे हो, है ना। तो अब सबको दिखाने का समय आ गया है कि छत्तीसगढ़ के बच्चे क्या है। छत्तीसगढ़ के बोर्ड के बच्चे पीछे नहीं होते हैं। हिंदी माध्यम को बोलते हैं अरे हिंदी माध्यम वाले क्या है, नहीं, हिंदी माध्यम वाले बहुत कुछ कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं, मेरिट में आ सकते हैं और बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर वो क्षमता है। अभीप्सा का मतलब क्या है? कामना। तो आपके अंदर की वो कामना है ना, जो आप चाहते हैं कि बहुत आगे तक जाना है, अच्छी पढ़ाई करनी है, बस ये सोच लिया ना, उस दिन हमेशा लिख लोगे। तो इस चीज़ों पे ध्यान देना है बच्चों, ठीक है। टाइम घड़ी सामने रखना है, वाटर बॉटल लेके जाना है, ठीक है। घड़ी देखते रहो, बट ये नहीं कि हर दो मिनट में लिख रहे हो घड़ी देखो, नहीं, एक इंटरवल में देखो, आधे घंटे का पैच रखो, दस मिनट आपने क्या किया, पेपर्स को रीडिंग किया है ना, पढ़ा, फिर टिक कर लिया, भाई एक बार पूरा पढ़ो, फिर दूसरे बार उसको टिक करो, फिर क्या करो, लिखना शुरू किया, फिर अगले पंद्रह मिनट में क्वेश्चन करो कि भैया वस्तुनिष्ठ प्रश्न या आपका प्रश्न क्रमांक एक पूरा सॉल्व हो जाए, फिर पंद्रह मिनट में दो मार्क्स के क्वेश्चन, फिर बीस से पच्चीस मिनट में तीन मार्क्स के क्वेश्चन, ऐसा स्लॉट करो और एकदम शांति से बनाओ। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है कोई बात नहीं, और जो बहुत अच्छा आता है उसको अच्छे से लिखो, है ना। और कुछ क्वेश्चन में लगता है कि पेपर देखते अच्छा ये ये था पर भूल जाऊंगा, अपने आंसर पेपर का पहला लास्ट पेपर लो, लास्ट पेज, और उसके की पॉइंट्स लिख के रख लो, भूलोगे नहीं। सूत्र है वो कर लो, जो भी maths के कुछ फॉर्मूले हैं वो बना लो, वो कर लो। बट ऐसा नहीं है कि पे-, क्वेश्चन पेपर में कुछ मत लिखो, आंसर शीट में एक लास्ट पेपर में आपको जो रफ कार्य करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको आंसर शीट आपके आंसर के लिए है तो एक जो जगह रफ कर। और आप लोग पहले क्या है, हम सीधी ऐसी कॉपी में लिखते हैं, है ना, लेकिन हमको आंसर शीट कैसे मिलती है, ऐसे मिलती है, है ना। तो इधर मार्जिन बनाना और इधर मार्जिन बनाना जरूरी है, है ना। क्या होगा, लंबा लिखना बहुत दिक्कत होता है, थोड़ा थोड़ा मार्जिन बना दो। और क्या है, चेकर इधर से चेक करेगा, यहाँ पे नंबर देगा, है ना। तो ऐसा नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा। आप जाते हो कहीं गए, कचरे जगह पे बैठना पसंद करोगे, वहीं एकदम सुंदर सा चेयर दिख रहा है, अच्छा है, आप वहां जाके तुरंत बैठोगे, खुश होगे। वैसे ही अगर चेकर है, उसको आपकी कॉपी अच्छी दिख रही है, साफ सुथरी, अच्छी राइटिंग, वो नंबर। और राइटिंग ऐसी ही कि भैया मेरा राइटिंग तो ख़राब है तो मेरे नंबर कटते हैं, नहीं, आपने चीज़ें अच्छी लिखी हैं तो नंबर नहीं कटेंगे, ये हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। बस आपका आंसर अच्छा होना चाहिए, ठीक है। स्टेप मार्किंग maths में बिल्कुल होती है, लेकिन ऐसा नहीं कि भाई स्टेप मार्किंग होने कुछ भी किसी का फॉर्मूला लगा दे, कुछ नहीं करना है, बहुत अच्छे से चीज़ों को तैयारी करनी है, ठीक है। तो भैया तीन घंटे के एग्जाम है, एग्जाम हॉल में जाने से पहले क्या करना है, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, सुबह उठो, मस्त फ्रेश हो, पानी बॉटल रखो, क्योंकि गर्मी का समय है, ज़्यादा धूप में नहीं निकलना है, सही समय में पहुंच जाओ, आधे एक घंटे पहुंच जाओ, ज़्यादा किसी से बात नहीं करनी है, है ना, डिस्कशन ज़्यादा नहीं करो। आपने जितना पढ़ा वो आपके पेपर पे जाएगा, आपके आंसर शीट पे जाएगा। दूसरे क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, क्या छोड़ के आए, कोई मतलब नहीं। आप अपने पेन पेंसिल तैयार रखो, पानी का बॉटल रखो, घड़ी साथ में रखो, ठीक है, ताकि बार बार, अ, वहाँ जो टीचर है उसे टाइम पूछना ना पड़े। अपने टाइम मैनेजमेंट को देखो, तीन घंटे में एकदम स्ट्रेस फ्री रहो। वहाँ जाते ही जिस भी आप भगवान को जानते हैं, मानते हैं, उसका नाम लो, शांति वो करो, ठीक है। घर में ज़्यादा ही घबराहट हो रही पेपर हॉल में घुसते ही तो ऐसे बैठ के ऐसा कर लो रे भैया, है ना। कभी कभी होती है एकदम ज़्यादा घबराहट हो रही, क्या होने वाला है जब तक पेपर नहीं मिलता, कुछ नहीं, ऐसे हाथ बांध दो, लिख लिया आंसर में, ठीक है। और कभी कभी हो गया आपको आंसर आ रहा है लिखते लिखते एकदम घबराहट, अरे आंसर बनी नहीं बनी रहा, कुछ मत करो, दो मिनट पेन पेपर छोड़ो, ठीक, ऐसे बैठ जाओ आग बंद करके, उसके बाद लिखना शुरू करो, थोड़ा सा पॉज ले लो, एकदम दो सेकंड का पॉज ले लो, फिर लिखना। पेपर बहुत अच्छा जाएगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, आराम से पेपर जाएगा, बहुत अच्छा जाएगा। मेरी पूरी टीम ने आपके साथ तैयारी की है और हमारा भी, आपका जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन हमारा रिजल्ट भी आएगा। तो Abhipsa का यही पूरा कामना है कि आपके पेपर बहुत अच्छे जाए, किसी भी तरीके से स्ट्रेस नहीं लेना है, हर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है एक बार, उसके बाद कभी कभी पूछा है कारण लिखा है, डिफरेंट लिखा है, आप कुछ भी कंफ्यूज करके कुछ भी लिख दो, नहीं, इंपॉर्टेंस पूछा है, महत्व पूछा है, कारण पूछा है, सब चीज़ों को पढ़ो उसके बाद लिखो। दो मार्क्स का है तो तीस शब्दों में दो से तीन ही लाइन में ख़त्म करो। बड़े क्वेश्चन है उसको अच्छे से फ्रेमिंग करो, हर आंसर के बाद एक लंबी लाइन खींचो, सेकंड आंसर शुरू करने से पहले दो लाइन छोड़ो, उसके बाद लाइन लाइन खींचो, ये सब चीज़ें करो तभी अच्छे आंसर मिलेगा। और अगर लग रहा है कि आपका आंसर शीट खत्म होने वाला है, एक्स्ट्रा की ज़रूरत है, जैसे ही दो पेज बचा है लास्ट का, तुरंत मांग के रख लो, क्योंकि हड़बड़ हड़बड़ में खत्म हो गया तब मांगते दिमाग में जो चीज़ आती है वो चली जाती है। उससे अच्छा जैसे लगा कि एक नया आंसर शुरू करना है और नए आंसर के लिए इस पेज में जब जगह कम पड़ेगी, सेकंड रख लो और आंसर का फ्लो नहीं टूटना, किसी भी तरीके से आंसर का फ्लो नहीं टूटने देना है। maths में पूरी चीज़ अच्छे से सॉल्व करो, लास्ट में उत्तर लिखना बहुत ज़रूरी है, दिया है ज्ञात है सब लिखो। chemistry bhautiki में हर चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करो, biology में डायग्राम बनाओ, chemistry में सूत्र लिख रहे हो उसको हाईलाइट कर दो, physics में जो भी आप बता रहे हो तथ्य उसके लिए कुछ डायग्राम है तो वो बनाओ, samajik vigyan में चीज़ों को अच्छे से लिखो, दसवीं के विज्ञान में आप जो भी चीज़ें पढ़े हो, चाहे अम्ल क्षार पढ़ा, वैद्युत का पढ़ा, जो भी जो भी डायग्राम लगता है बनाओ और चित्र नीचे लिखो। तो ये सब चीज़ें करोगे ना बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, बिल्कुल नहीं डरना। तीन घंटे हमारे योद्धा बिल्कुल तैयार है, तीन घंटे में रण रण पे उतरेंगे और हर रणनीति अपनी अपना के सामने वाले को हराएंगे, अच्छे मार्क्स लाएंगे, मेरिट में आएंगे। तो बच्चों बेस्ट ऑफ लक। तो बच्चों बिल्कुल नहीं डरना है, बहुत अच्छा है, आपने पूरे साल भर तैयारी की है, अब ये समय क्या है परीक्षा की नहीं, अब ये दिखाने का समय है कि भैया हम कितना किए, बस। और ज़्यादा डरना नहीं है, बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई करो, एकदम बिंदास होके जाओ, जितना बिंदास होके पेपर दोगे, लेकिन इसका मतलब नहीं है भैया पढ़ना ही छोड़ दो, पढ़ो लेकिन स्ट्रेस फ्री होके पढ़ो, पेपर बहुत अच्छा जाएगा, बेस्ट ऑफ लक। दसवीं बारहवीं के बच्चे इस साल मेरिट लिस्ट में आने चाहिए हमारे, और आएंगे क्योंकि उन्होंने इतनी अच्छी पढ़ाई की है, मुझे पूरा भरोसा है। तो बच्चों बेस्ट ऑफ लक, अपनी तैयारी बहुत अच्छे से करो। जो भी कुछ भी डर लग रहा है तो नीचे नंबर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उस पर कभी भी कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हो, जुड़ सकते हो। Abhipsa का उद्देश्य हमारे हर बच्चे को आगे लेकर जाना है और आप छत्तीसगढ़ के बच्चों के अंदर जो छुपी हुई क्षमताएं हैं, उनकी कामना है, उसको अंत तक लेकर उनको सही डायरेक्शन दिखाकर आगे उनके लिए एक बेहतर भविष्य की ओर लेकर जाना है, ठीक है। तो बच्चों बेस्ट ऑफ लक, मेरी पूरी टीम आपके साथ पूरे एग्जाम तक बनी रहेगी। जो भी डाउट है आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, बिल्कुल नहीं डरना है और आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा।